जितने भी स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट को मैं बहुत बड़ी अपडेट देना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में जो है हॉस्टल वार्डन छात्रावास अधीक्षक के तीन सौ नब्बे पदों पर जो है आप लोगों के लिए सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आए। तो जो भी स्टूडेंट एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन करते हैं, cg vyapam की तैयारी यदि आप करते हैं, तो आप सभी स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छी अपडेट है कि हॉस्टल वार्डन के तीन सौ नब्बे पदों पर जो है आप लोगों के लिए सबसे बड़ी भर्ती निकल कर आया। इस वीडियो में आप लोगों को कम्प्लीटली जानकारी दूंगा, सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होता है, आपको जितनी भी जानकारी चाहिए बुक से रिलेटेड और किस तरह से आपको एग्ज़ाम से अच्छे से परफॉर्मेंस करना है, कटअप जो है कितना जाएगा, कितना अंक लाने पर आपका जो है सिलेक्शन हो जाएगा और आप जो है छत्तीसगढ़ में हॉस्टल वार्डन बन सकते हैं। आप लोगों को कम्प्लीटली जानकारी मिलने वाला है। साथ ही आपको बताऊंगा कि हॉस्टल वार्डन के लिए आपको आवेदन कब करना और आवेदन करने के लास्ट डेट क्या है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, जिससे आप लोगों को संपूर्ण जानकारी मिल जाएगा। आप सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ, हॉस्टल वार्डन में भर्ती प्रक्रिया के लिए आपका जो है शैक्षणिक योग्यता क्या होना चाहिए। शैक्षणिक योग्यता के बारे में बात करें तो इसके लिए आपका जो है बारहवीं पास होना अनिवार्य है। बारहवीं जो है आपका बोर्ड से होना चाहिए और इसके साथ ही आपका जो है एक वर्ष का कंप्यूटर में डिप्लोमा होना अनिवार्य है। अगर आपने आईटीआई कोपा किया है, डीसीए किया है, पीजीडीसीए किया है, बीसीए किया है, तो आप जो है इसमें छात्रावास अधीक्षक भर्ती परीक्षा में हॉस्टल वार्डन में आप जो है इजीली आवेदन कर पाएंगे, आपको कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं होगा। बारहवीं आपका बोर्ड से होना चाहिए और आपका एक वर्ष का कंप्यूटर में डिप्लोमा होना चाहिए। वहीं हम बात कर लेते हैं हम सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के बारे में, कितने क्वेश्चन जो है हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा में पूछे जाते हैं, किस तरह से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है, सभी डिटेल्स आपको बता रहा हूँ। तो हॉस्टल वार्डन भर्ती परीक्षा में कुल एक सौ पचास प्रश्न जो पूछे जाते हैं, एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे जो कुल एक सौ पचास अंकों के होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक अंक दिया जाएगा। इसके साथ ही आपको बता दूं कि इसमें वन बाई फोर आपको माइनस मार्किंग, निगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलता है। अगर आपने चार प्रश्न गलत किया तो एक नंबर कट जाता है, यानी चार प्रश्न गलत करने पर आपका पाँच नंबर जो है कट जाएगा। जैसे आठ क्वेश्चन आपने गलत किया तो दस नंबर आपका जो है कट जाएगा। आपको जो है माइनस मार्किंग, निगेटिव मार्किंग से जो है बचना है। अब बात करें सिलेबस के, तो कंप्यूटर से आपके एग्ज़ाम में पचास अंकों के पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। हिंदी से आपके एग्ज़ाम्स में जो है दस अंकों के दस प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। सामान्य ज्ञान से बीस अंकों के बीस प्रश्न आएगा। समसामयिकी घटनाक्रम से बीस अंकों का बीस प्रश्न, छत्तीसगढ़ की सामान्य जानकारी से भी बीस अंकों का बीस प्रश्न आएगा और गणित से आपके एग्ज़ाम में बीस अंकों के बीस प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। तो गणित भी आपके एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर्स की बात करें तो कंप्यूटर्स के लिए कुछ क्राइटेरिया रहता है जो आपके एग्ज़ाम्स में पचास अंकों के पूछे जाते हैं। तो इसमें क्या क्राइटेरिया कि उम्मीदवारों को कंप्यूटर के पचास प्रश्नों में से कम से कम पच्चीस अंक लाना अनिवार्य, अन्यथा आपका चयन नहीं होगा। इसमें कंप्यूटर्स में सबसे ज़्यादा मेन इम्पोर्टेंट रहता है हॉस्टल वार्डन में यही कुछ terms and condition, rule and rule and regulation होता है, जिसको आपको फॉलो करना इम्पोर्टेंट है। आपको कंप्यूटर के सब्जेक्ट में पचास में से पच्चीस अंक लाना ही लाना है। यदि आपका पचास में पच्चीस अंक नहीं आया, बाकी सब्जेक्ट में चाहे मैथ्स हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, बाकी सब्जेक्ट में आप चाहे कितना ही अच्छा परफॉर्मेंस क्यों कर आप परफॉर्मेंस कर ले, लेकिन कंप्यूटर्स में आपका पच्चीस में आप पचास में अगर पच्चीस अंक नहीं आया तो आपकी मेहनत पूरा बेकार चला जाएगा। तो आपको कंप्यूटर्स में बहुत अच्छे से मेहनत करना है। अब मैं आपको सभी को पूरा डिटेल्स आउट करता हूँ, सभी के लिए बुक्स बताऊँगा। कंप्यूटर के सिलेबस की बात करें, जो आपके एग्ज़ाम्स में पचास अंकों के पचास प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, जिसमें आपका कंप्यूटर का परिचय, कंप्यूटर के उपयोग, कंप्यूटर के सामान्य जानकारी, कंप्यूटर के प्रमुख भाग जिसमें आपका CPU, input device, output device की जानकारी, प्रिंटर के प्रकार, इंक जेट, लेज़र जेट और सभी प्रकार के प्रिंटर की जानकारी आएगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की जानकारी जिसमें आपका M S DOS operating system, M S Windows operating system, M S Office में आपका M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, M S Access की जानकारी, internet, email, search engine, web browser, shortcut keys, full forms, इन सभी चीज़ों के डिटेल्स नॉलेज जो है आपके एग्ज़ाम्स में जो है पूछे जाते हैं। फुल फॉर्म्स भी आपके एग्ज़ाम्स में जो है आएंगे। तो आपको फुल फॉर्म्स जैसे आपको बताना चाहता हूँ सीपीयू, तो इसका फुल फॉर्म होगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, तो आपको फुल फॉर्म की भी नॉलेज होना चाहिए। बात करें कंप्यूटर्स के लिए आपको जो है कौन से बुक्स लेना चाहिए, क्योंकि कंप्यूटर्स से अकेले आपके एग्जाम्स में जो है पचास अंकों के पचास प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। तो कंप्यूटर्स के लिए आपको जो है परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय लेना है, परी परीक्षा मंथन का कंप्यूटर एक परिचय है, जिसमें आपको कम्प्लीटली नॉलेज जो है कंप्यूटर्स के दिया रहता है, जिसमें आप लोगों को कंप्यूटर से रिलेटेड सभी नॉलेज जो है बहुत अच्छे से मिल जाएगा। और आप कंप्यूटर्स के सब्जेक्ट में पचास में से कम से कम आप जो है चालीस से पैंतालीस अंक ज़रूर ला पाएंगे। तो आपको परीक्षा मंथन कंप्यूटर एक परिचय लेना है। वही अगर हम हिंदी की बात करें तो हिंदी से आपके एग्जाम्स में दस अंकों के दस प्रश्न आते हैं, जिसमें स्वर, व्यंजन, वर्तनी, वचन, काल, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, प्रयोग, समास, रचना, प्रकार, संधि की जानकारी, उपसर्गम, प्रत्यय, तत्सम, तद्भव, देशज, पर्यायवाची, विलोमार्थी, अनेकार्थी शब्द, मुहावरे व लोकोक्तियाँ, ये सभी आपके हिंदी में पूरा व्याकरण रहता है जो आपके एग्जाम्स में जो है पूछे जाते हैं। तो हिंदी के व्याकरण आपके एग्जाम्स में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, आपका व्याकरण का इम्पोर्टेंट रोल है। तो व्याकरण की तैयारी करने के लिए आपको जो है सबसे पहले तो व्याकरण के लिए आपको दिल्ली आई एस एकेडमी का बुक लेना है। दिल्ली आई एस एकेडमी के बुक में जो है हिंदी का व्याकरण को आपको इतने अच्छे से डिटेल्स आउट डिटेल्स आउट करके दिया गया है, जिससे आप लोगों को कम्प्लीटली जानकारी पूरा मिल जाएगा, जिससे आपको ऐसा नहीं लगेगा कि व्याकरण के बारे में मुझे नहीं पता। आपको व्याकरण से रिलेटेड हर एक जानकारी जो है कम्प्लीटली डिटेल्स आउट नॉलेज जो है मिलने वाला है। तो आप जो है हिंदी के लिए दिल्ली आई एस एकेडमी का बुक आप जो है ले सकते हैं, जो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले प्ले करेगा। इंग्लिश की बात करें तो अंग्रेजी के लिए आपको जो है जिसमें आपके पूरा ग्रामर आएगा, noun, pronoun, tense, voice, conjunctions, modals, degree, question tag, article, preposition, narration, antonyms, synonyms, ये आपके ग्रामर्स के लिए जो है ग्रामर के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट होता है। ये सभी आपके ग्रामर में जो है क्वेश्चन में पूछे जाएंगे। तो ग्रामर की तैयारी यदि आप करना चाहते हैं तो इसके लिए one of the most best books होता है एसेंशियल इंग्लिश रश्मि दिशा पब्लिकेशन के। ये बहुत ही अच्छी बुक्स हैं जिसमें आपको सभी चीज़ों के बारे में जो है कम्प्लीटली नॉलेज मिलने वाला है। तो आप जो है ये बुक ले सकते हैं एसेंशियल इंग्लिश रश्मि दिशा पब्लिकेशन के। इसके बाद बात करें सामान्य ज्ञान की, तो सामान्य ज्ञान के लिए आपको सबसे पहले तो टुटेजा ट्यूटोरियल्स का आपको जो है सामान्य ज्ञान लेना है। टुटेजा ट्यूटोरियल्स में इतने अच्छे से सभी चीज़ों के बारे में जो है सामान्य ज्ञान आपका दिया रहता है, जिससे आपको जनरल नॉलेज सामान्य ज्ञान के बारे में कम्प्लीटली नॉलेज मिल जाएगा। वहीं समसामयिकी घटनाक्रम करंट अफेयर्स की बात करें तो सीजी करंट अफेयर्स के लिए सबसे पहले तो आपको विकास परख का मासिक पत्रिका लेना है। इसके साथ ही आपको अर्जुना का करंट अफेयर्स लेना है। तो सीजी करंट अफेयर्स के लिए आपको जो है दोनों से प्रिपरेशन करना है और इंडियन वर्ल्ड करंट अफेयर्स के लिए आपको जो है प्रतियोगिता दर्पण लेना है, जो मंथली मैगजीन रिलीज होते हैं। वहीं अगर हम देखें छत्तीसगढ़ के लिए तो छत्तीसगढ़ के लिए आपको हरिराम पटेल सर के कॉम्पिटिशन एकेडमी का छत्तीसगढ़ विशिष्ट अध्ययन लेना है। तो इस तरह से आपके एग्जाम्स की प्रिपरेशन हो जाएगा। तो आई होप जितने भी जानकारी मैंने आपको दिया सभी जानकारी आपको पसंद आया हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। So thank you.